देश भर में आज से लागू हुए तीन नए आपराधिक कानून। तीन नए आपराधिक कानून लागू होते ही क्या आएगा बड़ा बदलाव? आखिर तीन नए आपराधिक कानून की क्यों हो रही है इतनी चर्चा? दस पॉइंट्स में आपको बताएंगे सारे डिटेल्स, उससे पहले अपराधी भी हो जाएं सावधान। दरअसल पूरे देश में आज यानी कि सोमवार एक जुलाई को तीन नए आपराधिक कानून लागू हो गए हैं और इन तीनों कानून के लागू होने के बाद भारत की न्याय प्रणाली में एक बड़ा बदलाव होने वाला है। आपको बता दें कि अभी तक तो देश में भारतीय दंड संहिता, दंड प्रक्रिया संहिता और अठारह सौ बहत्तर का भारतीय साक्ष्य अधिनियम सक्रिय चल रहा था, लेकिन अब उनकी जगह भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरिक सुरक्षा सहायता, भारतीय साक्ष्य अधिनियम ने ले ली है। वहीं आपको बता दें कि सबसे अहम बदलाव तो आपको तुरंत देखने को मिलने वाला है। जी हां, नए कानून के लागू होते ही जीरो एफआईआर, एसएमएस के जरिए इलेक्ट्रॉनिक तरीके से किसी को समन भेजना, पुलिस शिकायतों का ऑनलाइन पंजीकरण होना और यह सब कुछ अब होने जा रहा है। अभी तक तो जब भी जघन्य अपराध होता था तो अपराध स्थल पर वीडियोग्राफी अनिवार्य नहीं थी, इसकी कोई बाध्यता नहीं रहती थी, लेकिन अब इस नए कानून लागू होने के बाद भी यह अनिवार्य होने जा रहा है। वहीं अब इस समय सभी के मन में यह सवाल जरूर चल रहा होगा कि आखिर तीन कानून के लागू होने के बाद असल में क्या-क्या बदलाव होने वाले हैं। तो आपको सिंपल दस पॉइंट्स में समझा देते हैं कि आखिर तीन नए कानून की वजह से आखिर क्या-क्या परिवर्तन होने वाला है। वहीं आपको सबसे पहला बदलाव बताते हैं, जहां एक तरफ आपराधिक मामलों के जितने भी फैसले सुनाए जाते थे उनमें पहले सुनवाई के बाद फैसला देने में साठ दिन लग जाता था, लेकिन अब यह अवधि पैंतालीस दिन की होने जा रही है, यानी कि पंद्रह दिनों की कटौती। वहीं दूसरा बदलाव यह है कि बलात्कार पीड़ितों का जब भी मेडिकल किया जाएगा हर कीमत पर सात दिनों के अंदर में रिपोर्ट आनी होगी। और अगर तीसरे बदलाव की बात करें तो तीसरे बदलाव में जो नए कानून लागू हुए हैं उसमें अब बच्चों को खरीदना या बेचना जघन्य अपराध माना जाएगा। इसी तरह अगर नाबालिग के साथ बलात्कार होता है तो आजीवन कारावास या फिर मृत्यु दंड की सजा भी मिल सकती है। बदलाव चार में अब आपको बता दें कि अगर शादी के झूठे वादे कर आप महिला को छोड़ रहे हैं तो इसको लेकर भी दंड के सख्त प्रावधान दिए गए हैं। वहीं बदलाव नंबर पांच के बारे में बात करें तो आपको बता दें कि चाहे आरोपी हो या फिर पीड़ित, दोनों को चौदह दिनों के अंदर में पुलिस रिपोर्ट चार्जशीट मिलने का पूरा अधिकार रहने वाला है। अगर बदलाव नंबर छह की बात करें तो बदलाव नंबर छह में महिलाओं के खिलाफ जब अपराध होगा तब सभी अस्पतालों को मुफ्त में इलाज करना होगा। अगर बच्चों के साथ अपराध होंगे तब भी अस्पताल मुफ्त इलाज के लिए बाध्य होंगे। हालांकि आगे आपको बता दें कि इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से ही किसी भी मामले में एफआईआर दर्ज की जा सकेगी और पहले की तरह पुलिस स्टेशन जाने की जरूरत नहीं है। अपने अधिकार क्षेत्र के बाहर भी अगर वो चाहें तो एफआईआर दर्ज करवा पाएंगे। वहीं आपको बता दें कि बदलाव नंबर आठ जो है उसमें यह है कि अगर गंभीर अपराध होंगे तो फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स का घटना स्थल पर जाना जरूरी होगा। पहले जरूरत के मुताबिक यह फैसले लिए जाते थे। हालांकि बदलाव नौ में जो लिंग की परिभाषा में ट्रांसजेंडर समाज के लोगों को भी शामिल कर लिया गया है, इससे समानता को बढ़ावा मिलेगा और जमीन पर स्थिति बदलेगी।
वहीं आपको बता दें सबसे आखिरी बदलाव और बदलाव नंबर दस, इसमें महिला पीड़िता के बयान को यथासंभव महिला मजिस्ट्रेट द्वारा दर्ज किया जाना चाहिए और बलात्कार जैसे मामलों में ऑडियो वीडियो माध्यम से बयान दर्ज होने चाहिए। इन सब के अलावा आपको यह भी पता होना चाहिए कि अब नए कानून में कई धाराएं भी बदल गई है। उदाहरण के लिए अब बलात्कार की धारा तीन सौ पचहत्तर और तीन सौ छिहत्तर नहीं रहने वाली है, इसी जगह सिर्फ धारा तिरसठ रहेगी। वहीं अगर सामूहिक बलात्कार का मामला होगा तो धारा सत्तर लगेगी और इसी तरह हत्या होने पर अब धारा तीन सौ दो नहीं लगने वाली है, बल्कि उसकी जगह एक सौ एक ने ले ली है। वहीं तीन नए कानून लागू होने के बाद इकतालीस अपराधों में सजा की अवधि को बढ़ा दिया गया है और बयासी अपराधों में जुर्माना ज्यादा कर दिया गया है और मॉब लिंचिंग और कुछ दूसरी ऐसी घटनाओं को लेकर भी नए अपराध बना दिए गए हैं। हालांकि इस तीन नए कानून को लेकर के सब लोग अपनी अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। किसी को यह आपराधिक कानून सही लग रहा है तो वहीं अगर जो विपक्ष है उसको ये अपराध बड़ा बुरा लग रहा है और विपक्ष के कुछ लोग इस अपराध को सख्त रोकने की मांग भी कर रहे हैं। हालांकि नए तीन आपराधिक कानूनों को लेकर के और इसके बारे में जानकर आप क्या कहेंगे, कमेंट सेक्शन में जाकर के जरूर बताइएगा।